Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, अभी बरसात के मौसम में आपको गुलाब की कैसे केयर करनी है, कौन सी खाद डालनी है एंड किस तरीके से आपको उसे सेव करके रखना है ताकि आपके प्लांट की ग्रोथ भी अच्छी हो और फूल भी ज़्यादा से ज़्यादा आए। इस वीडियो में सब कुछ आपके साथ Share करने वाली हूँ, इसलिए आप पूरा ज़रूर देखिए, काफ़ी हेल्पफुल है और पसंद आए तो प्लीज़ Like Share ज़रूर करें। चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड्स प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन के साथ। तो फ्रेंड्स, गुलाब की अगर बात की जाए तो इनकी बहुत सारी वैरायटी होती हैं। इनमें हाइब्रिड प्लांट रहते हैं, देसी रहते हैं, काफ़ी सारी वैरायटी इनमें मिलती हैं। फूलों के कलर भी आपको बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट तरह के मिल जाते हैं। टाइगर रोज़ रहते हैं, देसी रोज़ रहते हैं। इस तरीके से इनकी अनगिन मतलब वैरायटी बोली जाती हैं। तो इनकी वैरायटी अगर आप देसी प्लांट ले रहे हो तो आपको सिक्सटी रुपीज़ से स्टार्ट होकर three hundred, four hundred, five hundred तक आपको रोज़ मिलते हैं। अकॉर्डिंग टू प्राइस क्वालिटी के ऊपर भी डिपेंड रहता है आप कौन सी क्वालिटी का रोज़ ले रहे हो। तो इन सभी मेरे पास कई तरह की वैरायटी हैं और इन सभी को मैंने तीन से चार साल हो गए हैं इनकी केयर करते हुए एंड इनकी मिट्टी वगैरह सब कुछ मैं टाइम टाइम पर चेंज करती रहती हूँ और आपके साथ वीडियो भी Share करती रहती हूँ। उसी से आप देख सकते हो मेरे गुलाब की कितनी अच्छी ग्रोथ हो रखी है। तो फर्स्ट गुलाब पर जो न्यू फूल खिलता है वो हमेशा उसकी न्यू ब्रांच पर ही खिलता है। तो एक बार फूल आने के बाद आपको गुलाब की प्रूनिंग करनी होती है। जिस ब्रांच पर आपको गुलाब खिला हुआ दिखाई देगा उसके जस्ट नीचे आपको तीन पत्ती दिखाई देंगी एंड उसके थोड़ा नीचे आपको पांच पत्तियां दिखाई देंगी। तो आपको जिस जगह पर तीन पत्तियां रहती हैं उस जगह से कट नहीं करना है। जिस जगह पर आपको फाइव पत्तियां दिखाई देती हैं उस जगह से ही आपको उसको कट करना है, वहीं से उसकी न्यू ब्रांच निकलेंगी। इस तरीके से आपके प्लांट पर जितनी ज़्यादा ब्रांच निकलती है उतनी ही ज़्यादा उस पर फ्लावरिंग होती है। गुलाब जो प्लांट होते हैं इनकी हार्ड प्रूनिंग की जाती है नवंबर में। उसके बाद आप हमेशा सॉफ्ट प्रूनिंग कर सकते हो थोड़ा-थोड़ा करके। तो आप यहाँ पर देखिए थ्री पत्तियाँ हैं, इस जगह से हम कट करेंगे तो पत्ती नहीं, दूसरी ब्रांच नहीं निकलेगी। और आप यहाँ पर देखिए फाइव पत्तियाँ हैं, तो इस जगह से कट करना है हमें पुराना फूल, यहीं से इसके दो से तीन ब्रांच निकलेंगे और प्लांट आपका घना हो जाएगा। तो ये भी एक पॉइंट रहता है, क्योंकि अगर आप थ्री पत्तियों से कट करोगे तो आपका प्लांट न्यू ब्रांच डेवलप नहीं कर पाएगा और प्लांट आपका वहीं के वहीं रुक जाएगा, उसकी न्यू ग्रोथ नहीं निकल पाएगी और ना ही फिर आपके प्लांट पर ज़्यादा फ्लावरिंग हो पाएगी। तो सेकेंडली क्या होता है कि जो गुलाब की कलियां बनती हैं वो पूरा नहीं खिल पाती, वहीं के वहीं जम जाती हैं। ज़्यादातर बरसात में ये सब होता है, लेकिन ऐसा नहीं होगा अगर आप टाइम टाइम पर प्रूनिंग भी करते रहोगे और फंजीसाइड पाउडर का भी यूज़ करते रहोगे।
गुलाब के लिए आप हमेशा कम से कम सात से आठ इंच का पोट ज़रूर से रखा करें। मेरे सभी पोट जो हैं दस से बारह इंच के हैं, कुंडे टाइप के पोट है जिनमें इनकी बहुत अच्छी ग्रोथ निकल कर आती है, क्योंकि प्लांट को जितनी ज़्यादा स्पेस मिलती है फैलने के लिए ग्रोथ उसकी उतनी ही बढ़िया रहती है। अगर आप छोटे से पोट में लगा दोगे तो ग्रोथ ही नहीं निकलेगी आपके प्लांट की और फिर वो अच्छे से फ्लावरिंग कैसे देगा आपको। तो यहाँ पर देखिए बरसात के बाद प्लांट के अंदर बहुत सारी जो एक्स्ट्रा घास होती है वो निकल आती है। तो ये घास निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर आप घास को नहीं निकालोगे तो होगा क्या कि ये आपके प्लांट में जो भी आप फूड डाल रहे हो वो सब अपनी साइड अट्रैक्ट कर लेता है और प्लांट को फूड मिलने की बजाय ये घास उगता रहता है और ये सब वेस्ट जाता है। तो आपको हल्की सी मिट्टी सूखी होने पर उसकी गुड़ाई करनी है। साइड साइड में से अच्छे से गुड़ाई करिए। गुड़ाई करके एक रात के लिए रख दीजिए, उससे प्लांट की जड़ों को अच्छी तरीके से हवा लगेगी और ग्रोथ भी अच्छी निकलेगी। नेक्स्ट डे आपको उसमें पानी डालना है एंड खाद डालनी है। पत्तियों का जो ग्रीन रंग रहता है उसके लिए भी मैं अभी आगे आपको खाद बताऊंगी किस तरीके से आपको यूज़ करना है। मेरे पोट देख सकते हो आप कितने बड़े साइज के हैं। अगर आप चाहें तो अपने प्लांट की ग्रोथ अच्छी करने के लिए बढ़िया सा सोइल मिक्सचर भी तैयार करके लगा सकते हो। जैसे कि थर्टी परसेंट आपको मिट्टी लेनी है, थर्टी परसेंट आपको उसमें सैंड यूज़ करनी है एंड उसमें आपको ट्वेंटी परसेंट नीम खली ऐड करिए और ट्वेंटी परसेंट ही आप उसमें परलाइट ऐड करिए। परलाइट जो होती है वो वाइट कलर की रहती है, मिट्टी को पोरस रखती है, जमने नहीं देती है। और जो आप रेत डालते हो उसको भी मतलब मिट्टी डालते हैं, रेत भी नहीं जमने देता है, लेकिन मिट्टी जैसे अगर आपकी चिकनी रहती है तो वो जम जाती है और जमी हुई मिट्टी में अगर पानी रुक जाता है तो प्लांट की जड़ों में नीचे नीचे से फंगस लग जाती है, जिससे प्लांट की ग्रोथ पर असर होता है। तो आप हमेशा या तो परलाइट ऐड किया करें या फिर रेत ऐड किया करें। परलाइट पानी को भी काफ़ी देर तक होल्ड करके रखता है, इसलिए आप परलाइट को भी समर में यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर मैंने लिया है सीविड फर्टिलाइज़र, क्योंकि अभी बरसात का मौसम है तो ऐसे में हम ज़्यादा केमिकल वाली खाद नहीं यूज़ करेंगे, फंगस लग जाएगी प्लांट में। तो हमें क्या करना है, सीविड लेना है। सीविड जो होता है ये एक ऑर्गेनिक होता है, इसमें कोई केमिकल नहीं होता है, समुद्र में बनता है और ये आपको दो तीन तरह का मिलता है। इसे आप पानी में घोल कर भी यूज़ कर सकते हो एंड इसी तरीके से सूखी भी आप अपने प्लांट की जड़ों में डाल सकते हो। मैंने यहाँ पर आधा लीटर पानी लिया है और करीब आधा लीटर पानी में हम यहाँ पर एक से दो चम्मच सीविड फर्टिलाइज़र ले लेंगे। इसमें आपको लिक्विड फर्टिलाइज़र भी मिलता है जिसे आप पानी में अच्छे से घोल के अपने प्लांट के ऊपर स्प्रे भी कर सकते हो और जड़ों में भी डाल सकते हो। तो हमें इसे इस तरीके से घोल के कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए रख देना है और तब तक अपने प्लांट की बाकी ज़रूरतों को पूरा करना है, जैसे कि गुड़ाई करना, एक्स्ट्रा घास निकालना, मिट्टी डालना एंड हल्की हल्की प्रूनिंग करना इस तरीके से। तो गुलाब में कांटे बहुत होते हैं, तो आप जब भी काम किया करें तो थोड़ा ध्यान से किया करें। गर्मियों में आपके गुलाब को कम से कम तीन से चार घंटे की अच्छी धूप मिल जाए ऐसी जगह रखिए एंड विंटर में पूरा दिन की धूप में आप रख सकते हो। अगर आपके पास ग्रीन नेट लगा हुआ है तो कोई इशू नहीं रहता है, लेकिन अगर आपके पास ग्रीन नेट नहीं है, आपके प्लांट धूप में रखे हैं, तो आपको अपने प्लांट पर दोनों टाइम शावर करके पानी डालना होगा, तभी आपके प्लांट की ग्रोथ भी अच्छी होगी एंड पत्तियों का कलर भी ग्रीन निकल कर आता है। सीवीड फर्टिलाइज़र जो होता है इसके अंदर बहुत अच्छी नाइट्रोजन एंड माइक्रोन्यूट्रिएंट्स वगैरह होते हैं, जिससे आपके प्लांट की ग्रोथ भी अच्छी रहती है और पत्तियों का रंग भी गहरा रहता है। तो पत्तियों का रंग गहरा करने के लिए आप सीवीड फर्टिलाइज़र को पानी में घोल के प्लांट के ऊपर स्प्रे करते रहिए 10 से 15 दिन में एक बार। इससे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, इस बल्कि आपके प्लांट की ग्रोथ ही अच्छी रहती है। इसके अलावा जैसे कि मैं नीम खली भी यूज़ करती हूँ अपने गुलाब में, गोबर की खाद का यूज़ भी करती हूँ। गोबर की खाद जो अच्छी सड़ी हुई रहती है मैं हमेशा उसी को यूज़ करती हूँ। अगर गीली गोबर की खाद रखोगे तो उससे भी आपके प्लांट में फंगस लगने के चांस रहते हैं। तो हमारी ये वाली खाद अच्छे से घुल चुकी है। घुलने के बाद हमें अपने प्लांट में थोड़ा-थोड़ा करके डाल देना है। तो मैंने ये वाली खाद अपनी दो प्लांट के लिए तैयार की है, आप देख सकते हो। एंड इसके अलावा अगर आपके पास ज़्यादा प्लांट है तो आप ज़्यादा की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ही ज़्यादा क्वांटिटी भी रख सकते हो। मैंने यहाँ पर सिर्फ दो चम्मच खाद लिए थे, वो भी आधा लीटर पानी में, और सिर्फ दो पोट में ही हमने इसको यूज़ किया है। सो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो पसंद आए आपको तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर किया करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।